मेरा नाम वारस अली पाइनियर कॉंपरी देवेच एज डीजी अपनी खिदमात सरंजाम दे रहे हैं आज जासी मुझूद आए थे अपने एक मोतबर जिमिदार भाई मुहम्मद असलम 179 जिला स्वाई वाल देवेच उना दे फार्म ते माशाला ना दे डेरी फार्म तकरीबन 2800 तो 300 तक उना कुल जानवार ने पिछली दफार असी उना नो पाइनियर दा अलफा अलफा लूसन दा बीज ट्रायल दे तोर ते काश्ट करवाया सी ते उन दे माशाला ना नो बहुत अच्छे रिजल्ट मिले ते आज जासी ते आयां ते असलम भाई खुद ते मुझूद नहीं सी ते यसी सोचा के चलो आसी एक खुद वीडियो बनाके ना स्पेशली डेरी फार्म वाले लोगां वास्ते ते यसी अपने जिमिदार बाई या कुछ चांद चाहत जड़ीयाने कोच्छ प्कासोसियाने उनेहते बार एकाह्य ही दे देगी है तुस्छे देख सकते हैं कैसाब्स अड़ा अलफा अल्फा ता जड़ा बीज है यह unos टक्रीबने का वाई तो दे फसल हो गई है तुस्छछे देख सकते हैं कमाश लाओ अ साथ तो आठ एकड जड़ाना बाकी बरसीन काश्ट कीता सी, लेकिन उन्हाननों लूसन दा, इस तरह दा माशाला रिजल्ट मिलिया, कि ऐस दफ़ा तुसी देख सकते हो, कि उन्हानने माशाला आठ एकड लूसन लगाया, और बाकी मज़ीद पंज एकड उन्हानने आज तु हूर काश्ट करना है, यन्हानने तकरीबन ऐस दफ़ा बरसीन कैंसल करके टोटली 13 एकड लूसन काश्ट कीता है, लूसन दा तरीका इस्तमाल बाकी आम जेस तरह ऐसी बरसीन काश्ट करने है, अब बरसीन जड़ी है, इस्तमाल करने है, उससे तरह भी इस्तमाल कीता जा सकता है, लेकिन जो एक सब तो मेन बैनिफिट असलम भाई दे बकाउल के असी इस दी हेव बनाने है, जेस्ता हम इन दा लोगों मुकमल त्यार हो जानदा है, उस तरह में दी मुकमल कटाई करके, इन्हों थोड़ा खुश्क करके, छोटियां छोटियां गठ्था दी शेकल बन के राख लेने हैं, जो कि जदो बाद वुद्ध जानवर नू काश्ट असी इस्तमाल करने की सालिच बनाहीं राख लाइदा बाद एचिस्तमाल करी दा जानवार दी मिकदार वेची अच्छा खासा अधाफा होंदा है, और उस दे जेरी आम जबाने चाहिए यानि के देसी बूला जानदा फैंट उन्दी आन्दी आन्दी ए उन्दी वेच भी बहुत ज्यादा इजादा इजाफा उन्दै आज एकर असलम भाई सारे को मुझूद होंदे ते असी उन्ना जबाने भी तो आनू सुना दे ते बाकी असी जिदेदार ब्राहवन वह जी मशवर्णा देवागें के पय्नियर्दा अल्फा अल्फा जड़ा है खासकर देर्यी आर्वायमा ले या तो तुसी गारव ज करने तुसी प्यादा अल्फा काष्ट करो ताकि जयादा तु जयादा अपने दोज़ी जड़ी मिकदार है उन्नों भी हसल कर सकीए और उन्नी जड़ी प्यूर्टी है उन्नी जड़ी परोटीन दी विटामिन्स दी तदाद है उन्नी अच्छी हसल कर सकीए बहुत बहुत शुक्रिया